ओम शांति। आज 26 सितंबर 2021 है। विदेही बनने का अभ्यास हमें केवल योग में ही नहीं, केवल स्थिति बनाने में ही नहीं, लेकिन कर्म क्षेत्र पर भी बहुत बहुत मदद देता है। तो आइए जानते हैं कैसे बाबा के आज के अव्यक्त इशारों से। जितना जो बिजी है उतना ही उसको बीच-बीच में यह अभ्यास करना ज़रूरी है। फिर सेवा में जो कभी-कभी थकावट होती है, कभी कुछ ना कुछ आपस में हलचल हो जाती है, वह नहीं होगा। एक सेकंड में न्यारे होने का अभ्यास होगा तो कोई भी बात हुई एक सेकंड में अपने अभ्यास से इन बातों से दूर हो जाएंगे। सोचा और हुआ, युद्ध नहीं करनी पड़ेगी। जैसे हम जब भी कोई सेंटेंस लिखते हैं, हिंदी में, इंग्लिश में या किसी भी भाषा में, तो दो शब्दों के बीच में या तो स्पेस देते हैं, या अगर सेंटेंस पूरा हो गया तो पूर्ण विराम या फुल स्टॉप लगाते हैं, या बीच में कॉमा या अल्प विराम। तो ये सब जो पंक्चुएशंस हम यूज़ करते हैं या जो स्पेसेस हम देते हैं, ये सेंटेंस की लंबाई को, लेंथ को नहीं बढ़ा रही, लेकिन हम उस सेंटेंस को पढ़ सकें वो सहजता बढ़ाती है। इसी तरह से हम जब भी कोई कर्म करते हैं तो एक कर्म पूरा हुआ और दूसरा कर्म शुरू कर रहे हैं तो बीच में अवश्य हमें अपने आप को थोड़ा सा समय, थोड़ी सी स्पेस, एक पूर्ण विराम या अल्प विराम विदेही अवस्था में टिकने का ज़रूर देना है। बाबा ने आज इसका महत्व बताया है कि बीच-बीच में हम जब ये अभ्यास करते हैं तो जो कर्म के कारण से मन थक जाता है, शरीर भी थक जाता है, वो थकावट हमारी विदेही बनने से शरीर से डिटैच होकर के अपने आप को आत्मिक स्मृति में, मैं करावनहार हूँ, शरीर करनहार है, उस स्मृति में आने से वो थकावट हमारी दूर हो जाती है। अगर हम आज दुनिया में देखें तो टेक्नोलॉजी भी इतनी सूक्ष्म हो चुकी है जो हर चीज़ स्विच ऑन और ऑफ, एक सेकंड में स्विच ऑन, एक सेकंड में स्विच ऑफ, चलती हुई चीज़ ऑफ करते ही रुक जाती है और ऑन करते ही चल पड़ती है। उससे भी ज़्यादा सूक्ष्म आज ऑटोमेटिक का ज़माना आ गया है। तो ऐसे ही हमारा पुरुषार्थ भी और ये विदेही बनने का अभ्यास भी इतना ही सहज हो, जैसे यहाँ से स्विच ऑफ किया और वहाँ ऑन किया, फिर वहाँ से ऑफ नहीं लेकिन उसी स्मृति में हम यहाँ पे फिर कर्म करने लग जाएं।
और जो बाबा ने इसका रिजल्ट बताया कि इस अवस्था से हमारी अवस्था, हमारी स्थिति ऐसी हो जाएगी जो सोचा और वो कर्म हुआ। यही तो देवताओं की विशेषता है। देवताएं बहुत सोचते नहीं, लेकिन वही संकल्प उसी समय आता है जिस समय वो होना होता है। तो ऐसा बनने के लिए ये विदेही अवस्था का प्रयास और ये अभ्यास हमें अवश्य करते रहना है। ओम शांति।